नमस्कार दोस्तों, इस UPSC terminology लेक्चर सीरीज में हम लोग आज सीखेंगे CBAM, carbon border adjustment mechanism. इसको हिंदी में बोलते हैं कार्बन सीमा समायोजन तंत्र। कार्बन सीमा समायोजन तंत्र, कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म। इससे संबंधित पहले हम एक mcq देखेंगे, उसके बाद इसको डिस्कस करेंगे। ये क्या, ये UPSC ऐसे ही क्वेश्चन बनाता है और ये काफ़ी न्यूज में था और ये एक बार मई में भी, मई के करंट अफेयर में एक बार आया था और एक बार अक्टूबर में भी आया है और अभी हाल में फिर से ये न्यूज में था। तो कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म ये इंपॉर्टेंट है UPSC के लिए। इसको आइए हम पहले इसका MCQ सॉल्व करते हैं। CBAM carbon border adjustment mechanism से संबंधित कथनों पर ध्यान देना है और बताना है कितने कथन सही है। पहला कथन है, यह कार्बन उत्सर्जन को कम करने के उद्देश्य से यूएनईपी की पहल है। UNEP United Nation Environment Programme, यहाँ पर पूरा नाम हम नहीं लिखे हैं, इसका नाम है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की पहल है। दूसरा, इसके द्वारा कार्बन रिसाव को कम किया जा सकेगा। आपको बताना कितने कथन सही हैं, केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक और दो दोनों सही हैं, या इनमें से कोई भी सही नहीं है। तो आपको इसका राइट आंसर देना। आप अपना राइट आंसर दें, तब तक हम इसको पहले डिस्कस कर लेते हैं, फिर इसके आंसर पे आएंगे। CBAM carbon border adjustment programme ये क्या है? ये यूरोपीय यूनियन के एक डील है। कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट प्रोग्राम यह यूरोपीय यूनियन की एक डील है और यूरोपीय संघ के द्वारा एक ये ग्रीन डील के अंतर्गत आता है। यूरोपीय संघ ने एक डील साइन की थी, क्या? Green deal. ये ग्रीन डील क्या है? यह यूरोपीय यूनियन को 2050 तक क्लाइमेट न्यूट्रल बनाने का एक प्रोग्राम है। ग्रीन डील यूरोपीय यूनियन को 2050 तक क्लाइमेट न्यूट्रल बनाने का एक लक्ष्य निर्धारित किए हैं ग्रीन डील के द्वारा। याद रखना है ये 2030 नहीं है, 2050 है। UPSC डेट में हेरफेर कर सकता है। ईयू को 2050 तक या यूरोपीय यूनियन को 2050 तक क्लाइमेट न्यूट्रल बनाना है, ये इसका लक्ष्य है ग्रीन डील का। इसका एक और लक्ष्य क्या है, मतलब इस लक्ष्य को प्राप्त कैसे करेंगे? Net emission of green house gases को जीरो करना। 2050 तक का ही इस, इसका भी डेट है। 2050 तक ग्रीन हाउस गैस के नेट एमिशन को जीरो करना है, मतलब जितने ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जित होगी उतना उनको अवशोषित करने का भी प्रोग्राम बना लेंगे, तब ये क्या कहलाएगा? नेट ग्रीन हाउस की emission of net emission of green house gas equal to zero.
और एक और इसमें आता है कि ग्रीन हाउस गैस को कम करना, कितना कम करना, दो हज़ार मिनिमम पचपन परसेंट तक कम करना, ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को मिनिमम पचपन परसेंट तक कम करना। और इसकी डेट डिसाइड की गई 2030 तक। 2030 तक ग्रीन हाउस इमिशन को पचपन परसेंट तक कम करना। ये तीन लक्ष्य हैं किसके, ग्रीन डील के। इन्हीं लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक CBAM प्रोग्राम लाया गया, कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म। याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। ईयू को 2050 तक कार्बन न्यूट्रल बनाने के लिए ग्रीन डील साइन की गई। इसमें एक चीज़ और क्या है कि ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को जीरो करना, ना कि कम करना। ये एक स्ट्रीम स्टेटमेंट हो जाता है, तो जनरली हम लोग स्ट्रीम स्टेटमेंट को रॉन्ग समझ लेते हैं कि एक्सट्रीम दिया हुआ जीरो ही करने की बात कर रहा है तो रॉन्ग होगा, लेकिन इसमें इनका लक्ष्य यही है ग्रीन हाउस गैस के इमिशन को नेट जीरो करना है और ग्रीन हाउस गैस के 2030 तक कम से कम 55 परसेंट तक इसका ग्रीन हाउस गैस का इमिशन कम करना है। और इन सब के लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए, इन तीनों लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट प्रोग्राम लाया गया, मतलब कैसे ये लक्ष्य प्राप्त करेंगे। अब देखते हैं कि कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट प्रोग्राम के बारे में। यह यूरोपीय यूनियन द्वारा आयात किए जाने वाले कार्बन सघन वस्तुओं के उत्पादन में स्वच्छ औद्योगिक उत्पादन को प्रोत्साहित करता है। इसका लक्ष्य क्या है, CBAM का क्या है कि कार्बन सघन जो भी यूरोपीय यूनियन के जो भी सदस्य देश हैं वो जो, जो भी सामान आयात करते हैं गैर यूरोपीय यूनियन देशों से, तो उनमें कार्बन सघन जो भी वस्तुएं हैं, कार्बन सघन वस्तुओं के उत्पादन में स्वच्छ औद्योगिक उत्पादन को प्रोत्साहित करना, मतलब वो ऐसी टेक्नोलॉजी का उपयोग करना जिससे कार्बन कम से कम उत्पन्न हो। तो ये है सी, इसके लिए CBAM लाया गया। और ये क्यों लाया गया, क्योंकि मतलब CBAM की आवश्यकता क्यों पड़ी, जब हम पहले से इतने सारे लक्ष्य निर्धारित कर चुके हैं तो CBAM की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो चूंकि ग्रीन हाउस इमिशन को कम करने के लिए उन यूरोपीय यूनियन ने जो वहाँ पे व्यापारिक निर्माता कर कंपनियां हैं तो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रतिबंध लगा दिए, उसके लिए उनका कॉस्ट बढ़ गया। तो मतलब इन ग्रीन हाउस इमिशन को कम करने में उनकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बढ़ गई। तो इससे बचने के लिए यूरोपीय यूनियन के निर्माता कार्बन गहन उत्पादन को उन देशों में स्थानांतरित कर देते हैं जो कम कठोर जलवायु नीतियों का पालन करते हैं। मतलब जैसे मान लीजिए अफ्रीकन कंट्रीज हैं, तो अफ्रीकन कंट्रीज में कम कठोर जलवायु नीतियां पालन हो रही हैं, तो जो भी कार्बन गहन कार्बन गहन जो भी वस्तुएं हैं उनके उत्पादन को तो उन देशों में ट्रांसफर कर देंगे जहां पे जलवायु नीतियों को बहुत कड़ाई से पालन नहीं किया जाता। इसे इसके लिए क्या टर्म यूज करते हैं, कार्बन लीकेज। इसके लिए टर्म यूज करते हैं क्या, कार्बन लीकेज। और ये CBAM का प्राथमिक उद्देश्य भी है कि कार्बन का रिसाव कम करना, कार्बन रिसाव, सॉरी इसको इसमें लिखते हैं कार्बन रिसाव।
कार्बन लीकेज को कम करना, ये CBAM का एक उद्देश्य ये भी है। अब हम इसमें देखते हैं कि इसके लिए क्या कर, किया जाता है, यानी कि उत्पाद कार्बन, इसमें एक टर्म है कार्बन गहन। तो कार्बन गहन का मतलब होता है कि ऐसी वस्तुएं जिनको उत्पादन करने में कार्बन का इमिशन ज़्यादा होता है, जैसे सीमेंट उद्योग हो गया, सीमेंट उद्योग, लोहा उद्योग, लोहा उद्योग, स्टील, स्टील हालांकि आयरन इंडस्ट्री में आ जाता है, और एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम से संबंधित जो भी उद्योग होंगे, उर्वरक उद्योग में कार्बन उत्सर्जन अधिक होता है और बिजली उत्पादन में कार्बन का इमिशन अधिक होता है। इनका नाम याद रखना है, ये भी इसमें पूछा जा सकता है। एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, सीमेंट, सीमेंट, लौह इस्पात उद्योग, लौह इस्पात, एल्यूमिनियम और उर्वरक और बिजली, ये इतनी चीज़ें किस में आती हैं, ये कार्बन गहन में आएंगी, कार्बन गहन चीज़ें होती हैं। तो इनके उत्पादन को स्थानांतरित कर देते हैं कहाँ, जो देश कम कठोर जलवायु नीतियों का पालन करते हैं। अब इसमें देखते हैं कि इस स्थिति में यूरोपीय यूनियन के आयातकों को, जब वो अपनी जो यूरोपीय यूनियन के निर्माता जब कार्बन गहन उत्पादों को या कार्बन गहन निर्माण फैक्ट्रियों को दूसरे देश में स्थानांतरित कर देंगे, तो उस स्थिति में जो भी आयातक होंगे, यूरोपीय यूनियन के सदस्य देश जो आयात करेंगे जहां से कम जलवायु नीतियों का पालन किया जाता है, तो उस वस्तु के कार्बन मूल्य, ये एक टर्म है कार्बन मूल्य के अनुरूप कार्बन प्रमाण पत्र खरीदना होगा। एक कार्बन सर्टिफिकेट आता है, उसको खरीदना होगा, तभी वो आयात कर सकते हैं, नहीं तो आयात करने की परमिशन नहीं देगी यूरोपीय यूनियन। अब ये कार्बन मूल्य क्या है? कार्बन मूल्य, कार्बन प्राइस उतना होगा जितना यूरोपीय यूनियन में स्थानीय रूप से उत्पादित करने पर भुगतान किया गया होता। मतलब इसको ऐसे समझिए जैसे ये यूरोपीय यूनियन का सेक्टर है, ये यूरोपीय यूनियन का क्षेत्र है, ये यूरोपीय यूनियन है और ये गैर यूरोपीय यूनियन के देश है। तो यहाँ पे जब जो भी मैन्युफैक्चरिंग ये चीज़ है, अब इसको आयात करने के लिए यहाँ पे इसको क्या देना पड़ेगा, कार्बन मूल्य, कार्बन प्राइस चुकाना पड़ेगा। क्यों चुकाना पड़ेगा? अगर यही ए सेक्टर यूरोपीय यूनियन में लागू किया गया होता तो चूंकि इन्होंने कठोर जलवायु नीतियां अनुपालन कर रहे हैं तो यहाँ पे इनका कॉस्ट बढ़ जाता, और वो कॉस्ट किसके रूप में बढ़ता, कार्बन प्राइस, कॉस्ट बढ़ता कार्बन मूल्य के रूप में। और कार्बन मूल्य कैसे चुकाएंगे, इसके लिए एक आता है कार्बन सर्टिफिकेट।
कार्बन कार्बन सर्टिफिकेट, तो कार्बन सर्टिफिकेट खरीदना पड़ता है कि आप कितना कार्बन उत्पादन कर रहे हैं, उसके लिए आपको एक मूल्य चुकाना पड़ता है। अब वो कार्बन सर्टिफिकेट कैसे, इसकी कीमत कैसे तय करते हैं कि कार्बन सर्टिफिकेट कितने का मिलेगा, इसको तय करते हैं नीलामी के द्वारा। यूरोपीय यूनियन के कार्बन क्रेडिट बाजार में, कार्बन कार्बन क्रेडिट बाजार जहाँ पे कार्बन प्रमाण पत्रों का लेन देन होता है वो कार्बन क्रेडिट बाजार होते हैं। तो कार्बन क्रेडिट बाजार में नीलामी की कीमतों के द्वारा इसकी कीमत तय की जाएगी। किसकी? कार्बन प्रमाण पत्र की कीमत। ये भी याद रखना है कि कार्बन प्रमाण पत्र की कीमत कैसे तय करते हैं, तो कोई देश नहीं तय करता। क्या यूरोपीय यूनियन में जो भी कार्बन क्रेडिट बाजार है, जैसे शेयर बाजार होता है वैसे ही कार्बन क्रेडिट बाजार है जहाँ पे कार्बन प्रमाण पत्र की ट्रेडिंग होती है, तो वहाँ पे नीलामी के द्वारा वो कीमत उसकी तय की जाएगी। तो जिन कंपनियों को जितना कार्बन उत्सर्जन कर रहे होंगे उतनी ज़्यादा बोली लगाएंगे, तो इससे गवर्नमेंट को फायदा होगा और ग्रीन इनिशिएटिव लेने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और सभी गैर ईयू देश, जो भी गैर यूरोपीय यूनियन देश हैं, उनके आय उन, उनसे आयात करने पर CBAM द्वारा इसको कवर किया जाएगा। जितने भी गैर यूरोपीय देश हैं उनसे अगर यूरोपीय कंट्री आयात करते हैं, उनसे यूरोपीय कंट्री आयात करते हैं तो इनको CBAM का पालन करना पड़ेगा। CBAM का पालन मतलब उनको मूल्य चुकाना पड़ेगा, कार्बन मूल्य चुकाना पड़ेगा और उसके लिए कार्बन प्रमाण पत्र खरीदना पड़ेगा। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो यह कार्बन उत्सर्जन को कम करने के उद्देश्य से यूएनईपी की पहल है। तो ये कथन गलत हो जाता है, ये यूएनईपी की पहल नहीं है। ये किसकी पहल है? ये पहल है यूरोपीय यूनियन की। ये यूरोपीय संघ की एक पहल है जो कि यूरोपीय आयोग के द्वारा, यूरोपीय यूनियन के ही जो सह विधायक लोग होते हैं उनके मिला के एक आयोग बनाया जाता है। तो मोटे तौर से यही कहेंगे कि कार्बन उत्सर्जन को कम करने का के उद्देश्य से यह पहल चालू की गई, CBAM पहल चालू की गई है किसके द्वारा? यूरोपीय यूनियन के द्वारा। और इसके द्वारा कार्बन रिसाव को कम किया जा सकेगा। कार्बन रिसाव हम डिस्कस कर चुके हैं क्या है। कार्बन रिसाव ऐसे स्थानों पे या ऐसे देशों पे कार्बन गहन उत्पादों को ट्रांसफर करना जहां पे जलवायु परिवर्तन संबंधी या जलवायु नीतियों का कम कड़ाई से प्रयोग किया जाता है, तो उन उसी स्थिति को कहते हैं कार्बन रिसाव। तो ये दूसरा कथन सही हो जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो सही है, पहला गलत है। इसको ध्यान से पढ़िएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। CBAM कार्बन सीमा समायोजन तंत्र।